हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके चैनल स्टॉक रिपोर्टर में तो उम्मीद करते हैं आज आपका दिन अच्छा खासर आओगा और कल जो हमने अब आपको बताया था कि मार्केट में आज मार्केट ओपन होने के बाद भी मार्केट में निफ्टी ने स्पेस लिए 9575 के आसपास का एक मतलब अच्छा पांसो चौरासी के आसपास का हाई कि और उसके बाद फिर नीच आया और यह प्रवाइक करना तो गैप अपनिंग हुई और लॉंग एक्टिवेट होने के बाद मार्केट नहीं आपर आया और लगबग हमारे लेवल्स के आसपास यहां पर टार्गेट हीट हुआ और उसके बाद मार्केट नीचे आया अब यह मार्केट नीचे क्यों आया है अगर हमारे आपने दो तिन दिन पहले काम ने एक वीडियो डाला था पियार्जेट लेवल्स करके यानिके पोटेंशल किस लेवल की कहां तक हो सकती है और उसके अंदर हमने आपको exactly कुछ लेवल्स बताया थे तो वीडियो में आये तो बने रहीएगा आगी चलके अभी उसके अंदर हम थोड़ा सा उसके उपर अनालिस करेंगे कि क्यों उस लेवल से मार्केट 9600 के आसपास के मार्केट क्यों रिवर्सल हुआ है अज उसका बेसिस क्या था वो सब चीज़ हम आपको आगे अनालिस करेंगे और ऑप्शन चेन में पी अनालिस करेंगे कि कलके किस तरह से काम हो सकता है तो बने रही है हमारी वीडियो पर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं भी आता हूं तो दोस्तों एक बार हम जो यह 9600 के आपस से यह निफ्टी क्यों वापिस आज रिवर्सल हुआ उसके पर बास्त कर लेते हैं तो हम चलते हैं हमारे दूसरे लेवल पर जो है पी आर्जेंट लेवल जो हम जिसके पर हमने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है अभी चार- हो तो इसको एक बार चेक कर सकते हो आपको काफी कुछ अच्छे समझ में आएगा इसका समझ लो इसका एक एडवांस पार्ट है वो वीडियो आप वहां पर दाकि जरूर टेक आउट कीजिए तो यह है हमारा पी आर्जेड लेवल वाट इस पी आर्जेड लेवल और इसका अब आपको बताया था यहां से एक बाउंस आ सकता है मार्केट के अंदर और निफ्टी ने आज एक अच्छा आप अपनिंग करी और अपनिंग होने के बाद इस जो ट्वन्टी में यह ब्लैक लाइन के उपर गया और वहां से एक बायर स्ट्रैप करा और उसके बाद तो आप हमारे पिछली वीडियो जाके देखिए उसके अंदर हमने बताया था कि जब मार्केट इस लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है तो इसका जो नेक्स टूपर के लिए लेवल होगा वह निस अजार छेसों के आसपास का लेवल निकल के आएगा क्योंकि जब इसको ब्र यह लाया और यह एक ट्रैप जोन था और हमने अपने वीडियो में बताया भी था कि अगर यहां पर कोई एक रिबॉंड होगा यानि के मार्केट में रिटेस्टमेंट होती है तो यह उनिजार छेसों के आसपास आएगा और यहां पर कोई लॉंग ट्राइणी करेंगे लो तो अभी नेक्स्ट क्या हो सकता है यह तो अब आप यह समझेंट लो कि यह मैं यहां पर एक ट्रेंड लाइन लगाता हूं अच्छिक है जब हमने वीडियो बनाया था तो यह यहां पर था इस पर यह जो लाइन थी यह लगवग इस लेवल पर थी ठीक है तो यह मारी लाइन थी उपर जो इसका जोन था इसे चाहिए उपर जाएगा और यह सिफ लॉंग ट्रेप करने के लिए उपर जाएगा क्योंकि यह पर जिस तरह से आप देख सकते हैं के पीछे कितने दिन काम किया एक दो तीन चार पांच छे चे दिन यहां पर ट्रेडिंग शेशन में काम किया उसके बाद नीचे डाउन हुआ तो डाउन होने के बाद यह दो टाइमस यहां पर इसमें त्वेंट फिफ्टी में की जो लाइन थी इसको रिस्टेक्ट किया उसके बाद यहां से बाउंस आया है तो यह अभी ट्रैब्स होने यानि कि कि निफ्टी 9600 के पर जब तक नहीं जाएगा और उसके इक या दो दिन प्लोज नहीं करेगा जब तक हम यह लोग नहीं करेंगे ठीक है यानि कि इस लाइन के नीचे यहां पर आके इसको किस कर सकता है और दोस्तों यह बिलकुल ध्यान रखना कि जब भी एक 50 में की लाइन को ब्रेक करके क्लोजिंग दे राइट इस तरह से यह कोई क्लोजिंग आया या एक है दो दून यहां पर टाइम पास करें और इस के उपर क्लोजिंग ना है तो तब इसमें लॉंग मत ट्राइक करना क्यूंकि फिर एक ट्रैप हो सकता है यहां पर एक जोन बनाएंगे ठीक है और उसके बाद यहां से सीधा मार्किट को नीचे लिए आ जाएंगे जो कि हमारे लेवल निकल के आ सकते हैं इस लेवल के भी ब्रेक होता है तो अठाराजार साथसो असी और अठाराजार पान्सों के लेवल यह फिर हमको आने वाले टाइम में वीक में या देख सकते हैं ठीक है तो इन लेवल को आप जरूर अपने माइंड में या इसको नोट करके रखिएगा उननीस दार छे सो एक स्ट्रॉंग रजिस्टेंस निफ्टी के लिए और उननीस दार पचास का क्लोजिंग बेसिस पर आप यह नोट कर लो ना बिल्कुल अपने उसमें डाइरी में बत किजेगा क्योंकि यह लेवल्स ही काम करती है मार्केट और अभी भी सेम पैटन काम कर रहा है जैसा कि हमने बताया था कि यहां से बाउंस होगा तो कि किस करेगा किस की और वापिस मार्किट आज नीचे राइट तो दोस्तो चैनल पर आते हो तो लाइक करके जाए किजि पर लेंगे बैठाट है कोरणा हुआ है आप जाके तुहां पर क्रेक्ष्ए कर सकते हो तो एक बार हम ऊप्शन को भी ट्राइग कर लेते हैं और एक बार अपधिस चाड़ पर कि कल इंक क्लो याइज कर लेतेंगे इंट्रडे किस लेवल के लिए मार्किट काम कर सकता है कि दोस्तों अगर कल कोई भी एक चोटा मोटा गैप होता है और 19420 के उपर यहां पर ट्रेड होना स्टार्ट होता है और यहां पर कुछ वक्त बिताता है इस तरह से और बायर्स में एक्टिव होते हैं यानि कि उपर के लिए होते हैं तो फिर हम यहां पर बाइयर ट्राइ करेंगे जिसमें हमारा 19,460 का लेवल होगा और 19,490 का लेवल हम कल के लिए ट्राइ कर सकते हैं कोई गैप डाउन ओपनिंग होती है और जो आज कल हो है ये ब्रेक करके यहाँ पर कोई प्राइजेक्शन बनता है और यहाँ पर नीचे रूखता है तो फिर हम यहाँ पर एक शॉट करेंगे शॉट के अंदर जो हमारे टार्गेट होंगे वो नीचे के लिए 19,305 के होंगे और 19,250 का लेवल यह हमारे कल के लिए शॉट के लिए टार्गेट हो सकते हैं यानि कोई लॉंग ओप ऑप ओपनिंग होती है और और निचे चार सो बीस को रिस्पेक्ट करती है तो 19,006 चैनलीच और 19,00460 और उनिचाब चार सो नब्दे का लेवल होगा और अगर को गैप डान ओपनिंग यहां पर एक फ्लैट ओपन होता है और मार्केट और यहां पर प्राइजेक्शन करता है और लोग करता जो आज कर देल हो है उसके बाद यहां पर उसके बाद हम इस यहा दोस्तों हमने दोख09 आपको और दॉस स्व rented कैसे पर टोगी में एक बांपनित у Employee Char belongings? एक बाड़ न defe क्या हुआ दाले दाम ही क्या हुए तो चलिए हमारा स्टाप का こर चेक कर लेते हुएं तो दोस्तों अनने एक शाघ्ड दिया था बजाज आटो में आप तो हम यहां पर एक शॉट ट्राइब करेंगे ठीक है इसने पहले टिक में एक स्मॉल निंगेटिव केंडल बनाए उसके बाद यहां पर वाइर उसके बाद यहां से मार्केट को उपर लेगे जो हमारा इस टॉप लोस था राउंड 4700 का उसको ट्रिगर कर दिया इसने बजा जाटोने और उसके बाद यह वापिस से एक सेलिंग स्टाट होई इस लेवल से और वहां से वापिस आप देख सकते हो कितना अच्छा एक नीची की तरफ मुवमेंट हुआ और जो हमारे टार्गेट थे 4630 और 4620 यह दोनों टार्गेट इसने हिट करें और उसके बाद इसन ट्रेड कर रहा था 4690 के आसपार जो और हमारा इस टॉप लोस था 4700 के यानि कि हमारा लगबग 10-15 रुपे का इस टॉप लोस इसने ट्रिगर करा और उसके बाद जब यह आप वापी देख सकते हो उसके बाद जब वापीस इस रेंज में आया और इस रेंज को इसने बेकर ब्रेकर 4670 4672 के लेवरल को तो उसके बाद इसने सीधा नीचे के नीचे के जो टार्गेट थे हमारे उसको हीट कर दिया यह 4620 और 4602 यह दोनों टार्गेट हमारे अचीव हुए इसमें स्टॉप लोस हुआ तो इसका कोई मतलब है नहीं तो और दूसरा हमारा जो स्टॉक था इंडिया भूल हाउसिंग फाइनेंस तो इसके अंदर हमने आपको लॉंग ट्रेड बताया था तो लॉंग ट्रेड म लेट जो हमने दिये थे वह 155 के 158 और उसके बाद कहा था कि यहां पर लेवल सस्टेन करेगा तो 160 के लेवल भी आ सकते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर एक गैप अप अपनिंग हुई 2-3% की और इसके बाद यहां पर मिस्टॉक ने अच्छा मूवमेंट दिया पहला लगबग 158 हमारे सेकंड टार्गेट के आसपास ही इसने क्लोजिंग यहां पर किया है तो अब यह हमारे कल के दो स्टॉक थे जिसमें से आईबूल हाउसिंग पाइनिंस ने अच्छा खासा परफॉर्फॉर्मेंस के बादा आटो हमारा बैड लग रहा कि उसके अंदर एक जो है अपना ऑप्शन चेनल कर लेते हैं उसमें क्या कल के लिए क्या हो सकता है कुछ डेटा अगर अच्छा बना हुआ तो मैंसे बात करते हैं तो देखते हैं तो इसमें आज की जो है आज यह हमारा जो है यह 31 यानिकि जो नेक्स्ट वीग जो हमारी फाइनल एक्सपारी म मार्फेट के अंद्र हो सकता है महला प्यां इसकते सब्सक्राइव गोले को सब्सक्राम य। स्ट्राइक पर है जहां से आज निफ्टी मतलब क्लोजिंग से देखेंगे तो दोस्तों कल इस पे भी हम नजर बनाएं रखेंगे और अगर कोई टेलेग्राम यूज करते हैं आप लोग दिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दे देंगे आप उसको जाकि हमारा टेलीग्राम चैनल भी जोइन कर सकते हो अगर उसमें अच्छे मेंबर याड हो जाएंगे तो उसके बाद हम डेलिया आपको इंट्राइड लेवल से और कुछ काम करने के लिए पेप पर बता जीते की कार्ड चार्ट ने आपको वहापर सजेशन दिया हुआ था और अगर नीचे ट्रेट करना स्टाट करेगा तो फिर हमारा जो निचे तीन सो पचास और नीचे जार दूसों सम्टिंग के आसपास के जो लेवल हो सकते हैं तो हमें कल ओपन इंट्रेस्ट पे यहाँ पर भी धियान देना पड़ेगा कि मार्किट यहाँ पर ओपन इंट्रेस्ट में कल क्या चेंजिस होते हैं उसके भियाप पर हम आगे ट्रेट करना स्टार्ट करेंगे कल की आकोडिंग ओके दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो पसंद आया है तो पिर लाइक किजीगा सब्सक्राइब किजिए लाइक शेयर किजिए आपका अपना चैनल स्टोप रिपोटर थैंक यू वेरी मच